हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज हम पढ़ेंगे अपनी जो अकाउंट्स की थर्ड बुक है, यानी कि एनालिसिस ऑफ Financial Statements। तो उसके जो पाँच चैप्टर्स है उनमें जो पहला चैप्टर है यानी कि Financial Statements of a Company, उस चैप्टर के जितने भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो बोर्ड एग्जाम 2021 में पूछे जा सकते हैं तो वो हम सारा का सारा देखने वाले हैं। तो बहुत ईजी रहने वाला है, तो आप लोग क्लास एक एक करके सारे क्वेश्चंस के आंसर देना जो एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं, और बताना कमेंट करके कि आउट ऑफ 15 आपके स्कोर कितने हैं। और ऐसे ही क्लास अकाउंट्स इको और बीएसटी के एमसीक्यू सीरीज को ज्वाइन करने के लिए चैनल में क्लास फ्री ऑफ कॉस्ट आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो और अपने सारे फ्रेंड्स में इसको शेयर भी कर दो। वीडियो देखो, अच्छा लगे तो लाइक करना, क्लास अगर कुछ सीख के जाओ तो प्लीज एक लाइक जरूर करना और कमेंट में क्लास अपने व्यूज आप मेंशन कर सकते हो। 2021 की हम अभी प्रिपरेशन कर रहे हैं। जो पहला क्वेश्चन है वो है कॉल्स इन एडवांस। आपको पता है class calls in arrear, calls in advance, और उस पे जो इंटरेस्ट है वो कहाँ पे शो होता है। तो आप सबको बता दूँ क्लास कॉल्स इन एडवांस जो है वो करंट लाइबिलिटी है और ये अंडर सब हेड आता है क्लास अदर करंट लाइबिलिटीज। तो आप देख लेना class other current liability option होगा, ऑप्शन नंबर सी वो करेक्ट है। इस चैप्टर की अगर हम बात करूँ, जो पहला चैप्टर है यानी कि एनालिसिस ऑफ Financial Statements का, जो इस फर्स्ट चैप्टर में जो हेडिंग सब हेडिंग है वो बहुत ज्यादा चांस है पूछे जाने की। उसके लिए ऑलरेडी क्लास मैंने हेडिंग सब हेडिंग की वीडियो बना रखी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगा, वहाँ से जाकर आप हेडिंग सब हेडिंग जरूर याद कर लेना क्लास एक करके सारे जो मेन क्वेश्चंस हैं जिनके हेडिंग सब हेडिंग पूछे जाते हैं 20 टू 25 पॉइंट्स से मैक्स टू मैक्स, उनको आप अच्छे से कर लेना। Second, fill the blanks with appropriate word. तो आपको बताना था statement which shows the asset, equity and liability. आप सबको पता है क्लास की जो बैलेंस शीट होती है, जो वर्टिकल फॉर्मेट में बनती है, पहली साइड का नाम होता है इक्विटी एंड लायबिलिटी, दूसरी साइड का नाम होता है एसेट्स। तो इसको क्या बोलते हैं क्लास? इसको हम लोग बोलते हैं बैलेंस शीट। तो वो स्टेटमेंट जो क्लास एसेट को, इक्विटी को और लायबिलिटी को शो करता है, उस स्टेटमेंट को क्या बोलते हैं? Balance sheet. तो बैलेंस शीट स्टेटमेंट होता है क्लास, बैलेंस शीट अकाउंट नहीं होता। Okay, next, bills payable is shown as. Bills payable कहाँ शो करते हो? मैं बता दूँ क्लास, एक है ट्रेड पेबल। ट्रेड पेबल क्या होता है क्लास? जो करंट लायबिलिटी है, मेन हेड है करंट लायबिलिटी, सब हेड है ट्रेड पेबल। और जो ट्रेड पेबल है इसके दो पार्ट होते हैं, एक होता है बिल्स पेबल, एक होता है क्रेडिटर। जिन लोगों से आपने उधार सामान खरीदा शॉर्ट टर्म के लिए वो क्रेडिटर्स हैं। अगर उनसे क्लास अगर आपने कोई बिल पे साइन करके दिया है कि आप उनको पेमेंट करोगे विद इन अ 3 मंथ्स और within a short period of time, तो उसको बोलते हैं बिल पेबल। तो ये जो भी बिल पेबल है वो शॉर्ट टर्म है, ट्रेड पेबल्स के अंदर आता है। तो आप लिखोगे करंट लायबिलिटी मेन हेड है, सब हेड है ट्रेड पेबल। तो यहाँ पे करंट लायबिलिटी तो कुछ लिखा हुआ नहीं है, तो जो ट्रेड पेबल है वो ऑप्शन करेक्ट है।
Debentures redeem after 10 years from the date of issue are shown as, जो डिबेंचर 10 साल के बाद रिडीम होते हैं, यानी कि लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स। मैं आपको पहले ही बता दूं, डिबेंचर जो है वो लॉन्ग टर्म डिबेंचर्स है, यानी कि लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स है। तो जो 10 साल के बाद होंगे तो जाहिर सी बात है लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स का पार्ट होगा, लॉन्ग टर्म लायबिलिटी नहीं है क्लास, ये बोरोइंग्स है, शॉर्ट टर्म तो होगा नहीं, तो ऑब्वियसली क्या होगा, लॉन्ग टर्म बोरोइंग, क्योंकि 10 साल के बाद पे हो रहा है वो। माइनिंग राइट्स होता क्या है क्लास, खनन का अधिकार। माइनिंग करते हैं ना, जब कोयले खदान से क्लास कोयला निकाला जाता है या पेट्रोलियम क्रूड निकाला जाता है क्लास, पेट्रोल, अ, कोल माइन से या पेट्रोल, पेट्रोलियम माइन से, जब उस खदान से क्लास हम निकालते हैं ना, उस, उसका राइट होता है हमारे पास, उसमें से खदान से निकालने का, खनन करने का राइट होता है, that is called mining right. वो इंटेंजिबल एसेट है, तो mining rights are intangible fix asset. अच्छा, ये अंडर डेवलपमेंट क्यों नहीं क्लास, ये सॉफ्टवेयर के लिए होता है। जो अंडर डेवलपमेंट होता है ये किसके लिए होता है, सॉफ्टवेयर के लिए। Mining right is not software. State whether the following statement is true or false. Contingent liability are shown in the balance sheet under the heading current liability. यार ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है, क्योंकि आपको मैं पहले बता दूं कंटिंजेंट लायबिलिटी होती क्या है, मेजर बच्चों को नहीं पता होता। कंटिंजेंट लायबिलिटी वो लायबिलिटी है जो किसी सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करता है कि वो हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती। आप कभी लाइफ में नहीं भूलोगे, ध्यान रखना। कंटिंजेंट लायबिलिटी एक ऐसी लायबिलिटी है जो किसी भी एक सिचुएशन पे डिपेंड कर सकता है कि वो लायबिलिटी हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है। किसी ने कोर्ट में मेरे नाम पे मुकदमा डाला, सू किया मेरे को, मुकदमा डाला, अगर मैं हार गया तो लायबिलिटी बनेगी, अगर मैं नहीं हारा तो लायबिलिटी नहीं बनेगी। यानी कि मेरा कर्जा बनेगा या नहीं बनेगा वो कोर्ट के डिसीजन पे पेंडिंग करता है। कोर्ट अगर मेरे खिलाफ दे देगा तो लायबिलिटी बन गई, मेरे सपोर्ट में देगा तो लायबिलिटी नहीं बनेगी। मैं अपने दोस्त से शर्त लगाता हूं, शर्त लगा ले कि आज बारिश होगी पांच पांच हजार की, अगर बारिश हुई तो मैं शर्त जीतूंगा और नहीं हुई बारिश तो मैं शर्त हार जाऊंगा। तो कहने का मतलब क्या है कि मेरा जीतना हारना वो डिपेंड करता है बारिश के होने और ना होने पे। तो सिमिलरली करंट लायबिलिटी नहीं है क्लास, वो, वो क्लास कंटिजेंट लायबिलिटी है और ये बैलेंस शीट के अंदर नहीं आता, ये फुट नोट के आता है, फुट नोट में आता है, नहीं बैलेंस शीट के नीचे आता है, क्योंकि ये लायबिलिटी तो पता नहीं ना है कि नहीं है, तो हम कैसे दिखा दें बैलेंस शीट में, तो इसीलिए क्लास हम उसको फुट नोट में दिखाते हैं। Premium on redemption of debenture is shown as, बच्चों premium on redemption of debenture जो है वो लाइबिलिटी है। मैंने कहा था क्लास कि जो premium on redemption of debentures है वो लाइबिलिटी है, या आप कह सकते हो इसका अकाउंट का जो नेचर है वो मैंने पढ़ा रखा है पहले ही डिबेंचर चैप्टर में, पर्सनल अकाउंट होता है, तो ये लाइबिलिटी है premium on redemption of, uh, debenture, तो it is shown in other long term liability. Borrowing के तो क्लास अंदर आएगा नहीं, क्योंकि बोरोइंग तो अलग चीज होती है, तो उधार लिया वो है बोरोइंग्स, तो लॉन्ग टर्म है या शॉर्ट टर्म है वो नहीं आएगा। शॉर्ट टर्म लोन आता है इसके अंदर, इसके लॉन्ग टर्म लोन आता है। हेडिंग सब हेडिंग इंपॉर्टेंट है। चलो जरा मुझे आप सब लोग मुझे बता दो, शॉर्ट टर्म प्रोविजन जो मेन हेड है उसके अंदर कोई भी दो प्रोविजन का क्लास आप मुझे नाम बता दो जो शॉर्ट टर्म प्रोविजन के अंदर आते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट है क्लास, सब लोग मुझे शॉर्ट टर्म प्रोविजन के दो पॉइंट बताओ जो उसके सब हेड में आते हैं, कमेंट में फटाफट।
In a company balance sheet debit negative balance of statement of PNL. बच्चों देखो, स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल का मतलब प्रॉफिट एंड लॉस, ये अकाउंट बनाते थे फर्म और कंपनी बनाती है स्टेटमेंट, इसका डेबिट बैलेंस है, यानी कि कंपनी को क्या हो गया लॉस। तो ये लॉस कहाँ शो होता है, तो मैं बता दूं class, reserve and surplus head के अंदर ही नेट प्रॉफिट आता है। हालांकि नेट प्रॉफिट प्लस में लिखते हैं और नेट लॉस किसमें लिखते हैं, फिगर माइनस में, दोनों में से कोई एक ही हो सकता है। प्रॉफिट हो तो प्लस करेंगे, लॉस हुआ तो माइनस करेंगे। तो कंपनी की बैलेंस शीट में अगर नेगेटिव बैलेंस है तो वो कहाँ पे आता है प्रॉफिट लॉस का, रिजर्व एंड सरप्लस में। पेटेंट्स ट्रेडमार्क इंटेंजिबल है, ध्यान रखना। पेटेंट्स दवाइयों का अधिकार, उसके राइट्स कि भैया मैंने पेटेंटेड करा रखा है, अगर मैंने कोई दवाई बनाई है तो उसे कोई और ना बेच पाए क्लास, कॉपी ना कर सके मेरी चीजों की। कुछ भी क्लास ऐसी चीज जो आपने आविष्कार किया है, आपने बनाया है, उसका पेटेंटेड ले लेते हो तो कोई उसकी कॉपी नहीं कर पाएगा, वो उसको एक्सक्लूसिव राइट जो है वो आपको मिलेगा। ट्रेडमार्क क्लास आपको पता है क्लास एक सिंबल होता है, जैसे आईएसआई मार्क हो गया, जिसकी वजह से आपको बेनिफिट मिलता है, आपका प्रोडक्ट ज्यादा बिकता है और कस्टमर को भरोसा भी ज्यादा रहता है। तो ये किसकी एग्जांपल है, तो class patent trademarks are intangible. तो इंटेंजिबल असेट अंडर डेवलपमेंट नहीं है, ये सॉफ्टवेयर नहीं है क्लास, वो होता है इंटेंजिबल फिक्स एसेट। ओके, अगर सॉफ्टवेयर होता तो अंडर डेवलपमेंट आता। चलो फटाफट जरा मैच कर लो। अगर हम बात करें interested to regulate the activity of concern, concern मतलब business, to suitable taxation policy, तो टैक्सेशन पॉलिसी तो ऑब्वियसली सरकार लगाएगी। Interested to get better return in terms of dividend, अच्छा आपको रिटर्न चाहिए तो रिटर्न किसको चाहिए होता है, इन्वेस्टर्स को। और जो सप्लायर्स हैं उन्हें क्या चाहिए क्लास, उनकी रीपेमेंट चाहिए, ड्यू डेट पे उनको पेमेंट मिल जाना चाहिए। तो इस तरह से आप मैच कर सकते हो। I hope कि आपको, अ, समझ आ रहा होगा, 10 के 10 क्वेश्चन अच्छे से बन रहे होंगे। लाइक कर देना क्लास और कमेंट करके बताना क्लास कि ये सीरीज आपके लिए कितनी हेल्पफुल है। From the following items which is the part of current liability, तो आपको पता होना चाहिए कौन सा है करंट लायबिलिटी का पार्ट। इन्वेंट्री तो क्लास करंट असेट होता है, ट्रेड पेबल करंट लायबिलिटी है, cash and cash equivalent current asset है, ट्रेड रिसीवेबल भी करंट असेट है। ट्रेड रिसीवेबल के अंदर आता है क्लास बीआर और डेटर, और ट्रेड पेबल के अंदर आता है क्रेडिटर और बीपी। तो ये इन्वेंट्रीज जो है वो करंट असेट है। तो करंट लायबिलिटी का पार्ट कौन सा है ये पूछा गया, from the given item which is a part of current liability. तो क्लास ये सारी चीजें करंट असेट है, सिर्फ दूसरा पॉइंट जो ट्रेड पेबल है वो आपकी करंट लायबिलिटी है। Cash and cash equivalent does not include, बच्चों कैश या कैश के बराबर के अंदर क्या चीजें नहीं आती, तो चेक क्लास आता है उसके अंदर, बैंक बैलेंस आता है, बैंक में जो भी डिपॉजिट आपने करा रखा है 12 महीने के अंदर मैच्योरिटी का, वो सारी चीजें क्लास आती हैं कैश एंड कैश इक्विवेलेंट के अंदर। लेकिन जो नहीं आती वो इन्वेंट्री, क्योंकि क्लास इन्वेंट्री जो है वो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट के अंदर नहीं आता, वो करंट असेट के अंदर अलग से हेडिंग में आता है। ओके, तो इसका डी ऑप्शन करेक्ट है। Which of the following is not a short term borrowing, बताओ फटाफट।
कौन सा है, आप वीडियो पॉज करके भी आंसर दे सकते हो। अगर आपको लग रहा है कि मैं फास्ट आंसर दे रहा हूँ तो आप वीडियो पॉज करो, टाइम लो अपना आराम से, एक मिनट का और आंसर दो। Which of the following is not a short term borrowing, कौन सा इसमें से शॉर्ट टर्म बोरोइंग नहीं है? तो डिपॉजिट जो है वो बेसिकली आपने डिपॉजिट लिया है, लॉन्ग टर्म के लिए ही होता है ये। लोन रीपेबल ऑन डिमांड, जैसे डिमांड होगी आप लौटा दोगे, तो ये शॉर्ट टर्म है। बैंक ओवरड्राफ्ट, बैंक का नेगेटिव बैलेंस, जैसी बैलेंस पॉजिटिव मेंटेन होगा बैंक पैसा काट लेगा। ट्रेड रिसीवेबल भी शॉर्ट टर्म है, तो कौन सा not a short term borrowing, तो इनमें से कौन सा शॉर्ट टर्म बोरोइंग नहीं है। अच्छा एक चीज और, ये जो डिपॉजिट है इसमें लिखा कुछ नहीं है, ये ट्रेड रिसीवेबल है, डेटर और बीआर, और ये है क्लास डिपॉजिट। तो आपको ये दो जो है वो तो पक्का शॉर्ट टर्म बोरोइंग है। लोन रीपेबल ऑन डिमांड जो है वो भी शॉर्ट टर्म बोरोइंग है, बैंक ओवरड्राफ्ट जो है वो भी शॉर्ट टर्म बोरोइंग है। अब ये जो डिपॉजिट है और ये ट्रेड रिसीवेबल है, इन दोनों में से आपको बताना है कि कौन सा जो है वो not a short term borrowing, short term borrowing नहीं है, लॉन्ग टर्म बोरोइंग से आपको ये क्लास बताना है। तो ये दोनों चीजें क्लास आप लोगों को बतानी है। तो जो ट्रेड रिसीवेबल है वो बेसिकली शॉर्ट टर्म होता है, जो डिपॉजिट्स है वो आपने डिपॉजिट लिया है, जमा पूंजी लिया है, वो क्या है क्लास लॉन्ग टर्म। तो ऑप्शन ए जो है उसका करेक्ट है, हालांकि क्वेश्चन मेंशन नहीं किया ऑप्शन में, बट जो बेटर ऑप्शन है वो ए ही है। Which of the following is not a long term borrowing, कौन सा लॉन्ग टर्म बोरोइंग नहीं है? तो ट्रेड पेबल जो है वो लॉन्ग टर्म बोरोइंग नहीं है, क्योंकि क्लास ये विद इन क्लास थ्री मंथ और विद इन ट्वेल्व मंथ के अंदर इसकी पेमेंट कर दी जाती है। इसके अंदर आता है क्रेडिटर और बीपी, तो ये दोनों क्या है क्लास शॉर्ट टर्म, और बाकी सारी चीजें जो है वो लॉन्ग टर्म बोरोइंग से। अब ये जो क्वेश्चन है क्लास, इसमें मैंने क्लास आपको पूरा समझाने के लिए अच्छे से क्वेश्चन रखा है, इसका पर्पस कोई एमसीक्यू नहीं है, ये सिर्फ मैं आपको समझाना चाहता हूं कि ऑपरेटिंग साइकिल होता क्या है। जिस दिन आप रॉ मटेरियल को खरीदते हो, उसे फिनिश गुड्स में मेंटेन करते हो, उसका इन्वेंट्री या स्टॉक मेंटेन करते हो, उसको बेच देते हो, बेच के बीआर मिलता है, और बीआर के बाद तीन महीने के अंदर आपको क्या मिल जाता है, कैश मिल जाता है। तो जिस दिन से रॉ बनाकर बेचना चालू किया फिनिश गुड्स, और जिस दिन पैसा मिला उस दिन का जो टाइम पीरियड है वो ऑपरेटिंग साइकिल है। और अगर क्वेश्चन में कुछ ना गिवन हो तो हम ऑपरेटिंग साइकिल बारह महीने का मानते हैं। ये आपको ऑपरेटिंग साइकिल की बात पता होनी चाहिए। अब आपको बताना है कि ये चीज करंट असेट है या नॉन करंट असेट है। ये जो मैं आपको ये पॉइंट लिया है अलग-अलग केसेस में, तो एक नंबर का क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है, तो आपको पहचानना है कि ये करंट असेट है या करंट असेट नहीं है। देखो ऑपरेटिंग साइकिल का जो पीरियड है वो कितने महीने का है, दस महीने का। दस महीने का ऑपरेटिंग साइकिल है, जो पैसा मिल रहा है वो ग्यारह महीने मिल जा, मिल जा रहा है। तो देखो दस महीने से तो ज्यादा हो गया, पर बारह महीना से ज्यादा तो नहीं हुआ ना, तो ये क्या है क्लास करंट असेट। यानी कि देखो ऑपरेटिंग साइकिल से ज्यादा हो जाए चलेगा, लेकिन बारह महीने से ज्यादा नहीं हो जाना चाहिए आपने। और अगर जो भी चीज ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर है तो वो सारा का सारा तो करंट है ही। अगर ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर है तो वो करंट असेट है, और ऑपरेटिंग साइकिल से बाहर चला गया, सुनो मेरी बात, पहली बात सुनो, पहली बात, ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर अंदर है, ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर अंदर है चीजें, तो वो करंट असेट है। समझ रहे हो बात को? और अगर ऑपरेटिंग साइकिल से बाहर है तो मुझे चेक करना पड़ेगा क्या ये 12 से भी बाहर है। अगर 12 से भी बाहर है तो उस सिचुएशन में क्लास वो नॉन करंट बन जाएगा। जैसे ये 10 है, ये 10 से बाहर है, पर क्या 12 से भी बाहर है? नहीं, तो ये करंट असेट ही है। ये 10 है, 10 से बाहर है, क्या 12 से भी बाहर है? नहीं, तो करंट असेट है। ये 10 है, ये 10 से बाहर है, पर क्या 12 से भी बाहर है? बिल्कुल 12 से भी बाहर है, तो ये क्या बन जाएगा? Non current asset. ये 14 है, क्या ये 14 से बाहर है? नहीं है, तो 14 के अंदर ही, तो करंट असेट। तो देखो यहाँ पे 13 नॉन करंट, यहाँ पे 13 करंट, क्यों? क्योंकि यहाँ पे क्लास ऑपरेटिंग साइकिल 10 महीने का है, यहाँ ऑपरेटिंग साइकिल 14 महीने का। अगर ऑपरेटिंग साइकिल 90 महीने का ऑपरेटिंग साइकिल है और 90 महीने में आप 80 मंथ्स के अंदर काम कर रहे हो, तब भी वो चीज करंट ही रहेगी। यानी ऑपरेटिंग सर्कल के अगर अंदर अंदर चल रहा है ऑपरेटिंग साइकिल के, तो, तो वो करंट ही है, लेकिन अगर बाहर गया तो क्या 12 से बाहर गया वो चेक करना पड़ेगा। ये 15 है तो 15 से बाहर गया है, बिल्कुल 12 से भी बाहर चला गया, हाँ बिल्कुल 15 से बाहर गया तो 12 से बाहर गया होगा, तो ये चीज क्या बन जाएगी? नॉन करंट असेट। तो इस तरीके से क्लास 1 मार्क का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। लाइक जरूर करना क्लास, ऐसे ही क्लास इंफॉर्मेटिव वीडियो आपके बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए और आपका पूरा सिलेबस अकाउंटिंग कॉपी का फ्री ऑफ कॉस्ट चल रहा है क्लास, अपने सारे दोस्तों में आप शेयर कर सकते हो इसको, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। एक लाइक करके जरूर जाना।